हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब, क्या हाल चाल आप सबके? सब बच्चा पार्टी देखिए वापस से स्वागत है आप सबका एक अमेजिंग सुपर डुपर वाले और छोटे से क्यूट से सेशन में। यानी कि आज हम करने वाले हैं कुछ बहुत बढ़िया बढ़िया सवाल आपके चैप्टर, यानी कि हमारे कौन सा चैप्टर यार, अपना air से रिलेटेड। जी हाँ, बिल्कुल सही पहचाना आपने। हम बात करने वाले हैं कौन से टॉपिक के बच्चे, हम लोग बात करने वाले हैं हमारे air की, यानी कि हवा की, राइट बच्चों। चलिए तो हम लोग क्या करेंगे आप पे एज यूजुअल बच्चे बहुत ही सिंपल और प्यारे से तरीके में, यानी कि हम करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट तक का सफर, है कि नहीं बच्चों। सो हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट तक का सफर, क्वेश्चंस से कॉन्सेप्ट तक, है कि नहीं भाई। तो हम करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट तक और हम करेंगे यहाँ पे साथ ही साथ हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे, ठीक है बच्चों। चलिए तो यही होने वाला है हमारा आज का पूरा पूरा एजेंडा। लेट्स गेट स्टार्टेड फटाफट से। तो आप भी मेरे साथ आंसर कर सकते हैं कहां पे बच्चों, अपने कमेंट सेक्शन के अंदर। तो इंतजार रहता है आपके आंसर्स का, आपके बहुत प्यारे प्यारे मजेदार वाले इनपुट्स का। चलिए तो स्टार्ट किया जाए भाई फटाफट से, आगे बढ़ते हैं। ओके, सो क्वेश्चन नंबर वन कहता है कि एटमॉस्फेयर क्या है। देखिए एटमॉस्फेयर को एक सिंपल तरीके से अगर डिफाइन करें तो एटमॉस्फेयर क्या है बच्चों, it's a blanket of air, ठीक है। बहुत सारे ऐसे air है, मासेस हैं, बहुत सारे गैसेस हैं जो हमारे अर्थ के टेम्परेचर को, अर्थ को एक बढ़िया हैबिटेबल प्लैनेट बनाने में काफी मदद करते हैं। और यही ब्लैंकेट ऑफ air क्या कहलाता है बच्चों, ये कहलाता है हमारा एटमॉस्फेयर, ठीक है। तो एटमॉस्फेयर में क्या-क्या होता है, एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है बहुत सारी क्वांटिटी में, साथ ही साथ यहाँ पे और भी गैसेस हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, हीलियम हो गया, ओजोन हो गया, जो कि कंपैरेटिवली कम क्वांटिटीज में अवेलेबल है। तो जितने भी हमारे लिविंग बींग्स है धरती के ऊपर बच्चे, ये सारे के सारे किसके लिए ऊपर डिपेंडेंट है, हमारे एटमॉस्फेयर के ऊपर अपने सर्वाइवल के लिए, ठीक है। सो हम अपने सर्वाइवल के लिए हम लोग किस पर डिपेंड कर रहे हैं बच्चों, ऑन एटमॉस्फेयर, राइट प्यारे बच्चों। चलिए तो बहुत ही सिंपल था कि भाई एटमॉस्फेयर क्या है, it's a blanket of air that surrounds the earth. इसमें बहुत सारी गैसेस हैं, जो मेजर गैसेस है वो आपकी नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है और बाकी भी बहुत सारी गैसेस है, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, है ना, फिर आपका हीलियम हो गया, ओजोन हो गया, आपके वाटर वेपर्स हो गए, डस्ट पार्टिकल्स हो गए। तो ऐसी बहुत सारी चीजें जो हमारे एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट करती हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अगला सवाल कहता है कि which two gases are the bulk of, make the bulk of the atmosphere. देखिए सवाल ये कहता है कि बच्चे कौन से ऐसी दो गैसेस हैं जो एटमॉस्फेयर में सबसे ज्यादा क्वांटिटी में प्रेजेंट है, राइट बच्चों। तो एक तो हमारी ऑक्सीजन हो गई जो कि 21% प्रेजेंट है और दूसरी हमारी नाइट्रोजन हो गई जो कि 78% प्रेजेंट है, राइट बच्चा पार्टी। चलिए तो दो ऐसी गैसेस हैं जो आपकी मैक्सिमम अमाउंट में प्रेजेंट है, one is oxygen and second one is nitrogen, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। क्वेश्चन कहता है कि कौन सा ऐसा गैस है जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट करता है एटमॉस्फेयर में। देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट को कंट्रीब्यूट करने वाली यूं तो बहुत सारी गैसेस है, लेकिन उसमें से एक मेजर गैस है, एक प्राइम गैस है, दैट इज हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि हमारे ग्रीन हाउस इफेक्ट में बहुत ज्यादा क्या करता है बच्चों, कंट्रीब्यूट करता है। जब आप ग्रीन हाउस इफेक्ट की बात करते हैं तो क्या होता है बच्चे, देखो बहुत सिंपल सी बात है, जो हमारे सूरज की रोशनी है, है ना, सूरज से जो हमारी रोशनी है बच्चे, वो जब अर्थ पे आती है तो बच्चे जब अर्थ के ग्राउंड पर स्ट्राइक करेगी तो क्या होगा, रिफ्लेक्ट बैक करेगी। अगर सारी की सारी रोशनी रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी तो भैया अर्थ के पास अच्छा खासा हीट ही नहीं होगा टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए, और हम लोग भी यहाँ नहीं रह पाएंगे। तो ये जो ग्रीन हाउस गैस होती है ये क्या करती है बच्चे, ये क्या करती है भाई, ये ट्रैप कर लेती है। किसको ट्रैप करती है? हमारे सोलर रेडिएशन को। ठीक है बच्चों, तो ये क्या करती है भाई, ये ट्रैप कर लेती है हमारे सोलर रेडिएशन को, जिसके चलते अर्थ के ऊपर टेम्परेचर आपका मेंटेन रहता है और हम लोग अच्छे से सर्वाइव कर पाते हैं। लेकिन दिक्कत क्या है बच्चों यहाँ पे कि जब इनका क्वांटिटी एटमॉस्फेयर में जरूरत से ज्यादा हो जाएगा तो ये क्या करेंगी, ज्यादा रेडिएशन को ट्रैप करेंगी, जिससे हमारे अर्थ का एवरेज टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। और इस फिनोमेना को हम कहेंगे ग्लोबल वार्मिंग, जो कि अभी हो रहा है, है ना। जब क्या होता है बच्चे, पोल्यूशन की वजह से बहुत सारी ऐसी गैसेस हैं जो एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा क्वांटिटी में फैल जाती हैं, जितनी क्वांटिटी में नहीं होना चाहिए उससे ज्यादा क्वांटिटी में। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, सल्फर के ऑक्साइड्स हो गए ना, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया। तो ये क्या करते हैं, जरूरत से ज्यादा अर्थ के सॉरी सोलर रेडिएशन को बच्चों क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे, ट्रैप करेंगे, जिसके चलते जो अर्थ का एवरेज टेम्परेचर है वो बढ़ना शुरू हो जाता है और ये कॉज करता है आपका ग्लोबल वार्मिंग। ठीक है, चलिए तो हम आगे बात करते हैं बच्चों यहाँ पे। अब क्वेश्चन कहता है कि व्हाट इज वेदर, वेदर क्या है? देखो वेदर जो है ना एक ऐसा दोस्त है जो आपके अच्छे समय में आपके साथ है और आपके बुरे समय में आपके साथ नहीं है। यानी weather is a state of atmosphere, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं जो डे टू डे कंडीशन है या आवर टू आवर कंडीशन है एटमॉस्फेयर का, उसको हम वेदर कहते हैं। अभी वेदर कभी भी चेंज हो सकता है। मान लीजिए कि अभी बारिश हो रही, जैसे अभी मैं फॉर एग्जांपल बाहर से आया तो बाहर काफी तेज हवा चल रही थी, ठंड चल रही थी, ठीक है, ठंड हो रही थी। हो सकता है जब मैं वहां से वापस बाहर जाऊं तो शायद बहुत तेज धूप हो रही हो, इतना धूप हो रही हो कि मुझे अपना जैकेट भी उतारना पड़े, है कि नहीं बच्चों। और कभी कभी ये भी हो सकता है कि एकदम से शाम के टाइम बादल आ जाए और बारिश हो जाए। तो ये जो फिनोमिना है जो पल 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 चेंज हो रहा है, हर पल चेंज हो रहा है बच्चे, ये कहलाता है आपका वेदर। वही अगर हम बात करें क्लाइमेट की, तो क्लाइमेट किसी जगह का एक जैसा रहता है बहुत लंबे समय तक, राइट। फॉर एग्जांपल अगर आप भारत के दक्षिणी हिस्से में जाएंगे, सदर्न इंडिया में, तो वहां पे आपको ना ज्यादा गर्मी मिलेगी और ना ही ज्यादा ठंड मिलेगी, तो उसको हम कहते हैं मॉडरेट टाइप ऑफ क्लाइमेट, और ये बहुत सालों से ऐसा ही है, है ना। तो अगर हम बात करें पूरे सदर्न इंडिया के अंदर आपको मैक्सिमम इसी तरीके का एक्सपीरियंस करने को मिलेगा, राइट बच्चा पार्टी। चलिए, तो भाई ये एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है हमारे क्लाइमेट का। तो क्लाइमेट क्या है? ये क्लाइमेट लंबे समय तक रहता है, एक बड़े एरिया के ऊपर रहता है और सेम रहता है, ठीक है। लेकिन वेदर जो है पल पल चेंज होता रहता है, एक घंटे में चेंज हो जाएगा, एक दिन में चेंज हो जाएगा, या फिर चार पांच घंटों में भी चेंज हो जाएगा। तो वेदर का बहुत सिंपल है बच्चों, कभी सुबह धूप हो सकती है, शाम को हो सकता है बहुत ज्यादा ठंड हो जाए, या फिर ये भी हो सकता है बारिश हो जाए, तो कुछ भी हो सकता है। तो डे टू डे कंडीशन या hour to hour condition of atmosphere को आप डिफाइन कर सकते हैं in the form of weather, ठीक है। चलिए।
अब सवाल उठता है कि भैया तीन टाइप की रेनफॉल कौन सी होती है बच्चे? सो तीन टाइप की रेनफॉल हमारे पास कन्वेक्शनल, ओरोग्राफिक और आपका साइक्लोनिक। देखिए बहुत सिंपल है बच्चे, जब आप कन्वेक्शनल की बात करते हैं, ठीक है, जब हम कन्वेक्शनल करंट, अ, रेनफॉल की बात करें, when you are talking about convectional rainfall, ठीक है, तो बच्चे बहुत सिंपल है कन्वेक्शनल। अब देखिए क्या हो रहा है कि ये मान लीजिए वाटर बॉडी है। अब वाटर बॉडी में जब आपका क्या होगा बच्चे, सूरज की रोशनी पड़ेगी, है ना, सूरज का रोशनी पड़ेगा, राइट। अब इस यहाँ पे जो पानी है गर्म होगा, अब गर्म पानी क्या होगा, धीरे धीरे करके ऐसे वर्टिकल करेंट्स फॉर्म करके ऊपर की तरफ उठेगा, वाटर वेपर बन के, है ना। क्या होगा बच्चों, वाटर वेपर बन के पानी ऊपर की तरफ उठेगा। क्यों उठेगा? कि भाई सूरज की गर्मी पड़ रही है, जब सूरज की गर्मी पड़ रही है पानी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, है ना, और धीरे धीरे पानी किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वाटर वेपर में, और वेपर में कन्वर्ट होके ये ऊपर की तरफ अपना उठ रहा है। ऊपर जाएगा क्या फॉर्म करेगा, ये आपके क्लाउड्स फॉर्म करेगा, है ना। लेकिन मजे की बात तो ये कि ये क्लाउड्स कहीं और नहीं जा रहे हैं, ये क्लाउड्स क्या करेंगे, वापस यहीं बारिश के फॉर्म में नीचे आना स्टार्ट हो जाएँगे। तो ये कहलाती है आपकी कन्वेक्शनल रेनफॉल, ठीक है। अब आ जाती है बच्चे आपकी ओरोग्राफिक। जब आप कहते हो कि ओरोग्राफिक क्या होता है, तो ओरोग्राफिक बहुत सिंपल है बेटा। ओरोग्राफिक रेनफॉल क्या है कि मान लीजिए कि बीच में एक पहाड़ आ गया, ठीक है, और ये हमारे बादल जो है मस्त एकदम मॉइस्चर कैरी करके आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन बीच में जो पहाड़ आया ना, इसने क्या किया, एक बैरियर क्रिएट कर दिया। इसने क्या किया बच्चों, एक बैरियर क्रिएट कर दिया, राइट। बैरियर मतलब आप समझते हैं ना कि जैसे बीच में इसने आके रोक लिया, राइट। अब हमारे बादल थे, बहुत बढ़िया बादल मस्त, जिसमें बहुत सारा मॉइस्चर है, बहुत सारा रेनफॉल करने का कैपेसिटी है, ठीक है, तो हवा के साथ ही मूव करते हुए आ रहे हैं। लेकिन जब इतना बड़ा पहाड़ आ गया और इससे टकरा है तो क्या हुआ, सारे का सारा बारिश हो गया इधर ही, है ना। तो कभी भी जब आप बात करें किसी रिलीफ फीचर के चलते, जब कोई ऐसा ज्योग्राफिकल फीचर एक बैरियर क्रिएट कर देता है, ठीक है, विंड्स के डायरेक्शन में एंड क्लाउड्स के डायरेक्शन में, तब जब बारिश होती है बच्चे तो कहलाती है आपकी ओरोग्राफिक रेनफॉल। क्या कहलाती है बेटा, ओरोग्राफिक रेनफॉल, ठीक है। चलिए, और वही अगर मैं साइक्लोनिक की बात करूँ बच्चों आपसे, वही मैं आपसे बात करूँ साइक्लोनिक की, तो साइक्लोनिक रेनफॉल ऐसे केसेस में होगी जब आपका वार्म मॉइस्ट विंड, ठीक है, जब आपका वार्म मॉइस्ट, मॉइस्ट मतलब जिसके अंदर मॉइस्चर है, वाटर ड्रॉपलेट्स है, वेपर है, ठीक है, जब आपका वार्म मॉइस्ट विंड की मुलाकात होती है कूल ड्राई विंड से, राइट बच्चों, जब आपके वार्म मॉइस्ट विंड्स की मुलाकात होती है आपके कूल ड्राई विंड से, तब जो रेनफॉल कॉज हो रहा है that is because of cyclonic rainfall, ठीक है। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है अपने को। तो ये मेजर मेजर फीचर्स है हमारे अलग अलग टाइप के रेनफॉल्स के, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं थोड़ा सा, let's move further. Okay, let's move further बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं फटाफट से। सो ये हो गई हमारी कन्वेक्शनल, ओरोग्राफिक और अपना साइक्लोनिक रेनफॉल, ठीक है। चलिए लेट्स मूव फर्दर। अब क्वेश्चन आता है बच्चों की air प्रेशर क्या होता है ना, व्हाट इज air प्रेशर। देखिए air प्रेशर क्या है बच्चे, दैट इज द प्रेशर जो कि हमारा air कॉलम एक्सर्ट करता है अर्थ के सरफेस पे। Okay, so what is air pressure? Air pressure क्या है बच्चे, बहुत सिंपल सी बात है, जो हमारा air कॉलम एक्सर्ट करता है अर्थ के सरफेस पे, that is called as air pressure. अब air प्रेशर आपका डिक्रीज होगा जैसे आपका हाइट इंक्रीज होगा, ठीक है। मान लीजिए जो आपका हाइट है यानी कि आपका एलिवेशन है, तो जैसे जैसे आपका हाइट इंक्रीज होगा आपका जो air प्रेशर है वो क्या होगा बेटा, आपका air प्रेशर डिक्रीज होगा, ठीक है। आपका हाइट इंक्रीज होगा तो आपका air प्रेशर क्या होगा बेटा, डिक्रीज होगा। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको, ठीक है। सो कभी भी जब आप ज्यादा ऊंचाई पे जाएँगे, जब आप कभी भी ज्यादा ऊंचाई पे जाएँगे तो आप देखेंगे कि एटमॉस्फेयर थिन होता जाता है, air प्रेशर आपका क्या होता जाता है बच्चे, डिक्रीज होता जाता है, ठीक है। तो जितने आप हायर एलिवेशन पे जाएँगे आपका air प्रेशर धीरे धीरे डिक्रीज होने लगेगा। Air प्रेशर हाईएस्ट होता है आपके सी लेवल के ऊपर, ठीक है बच्चों। चलिए, तो pressure exerted by column of air on earth surface, इसको हम कहते हैं हमारा air प्रेशर। चलिए आगे अगर मैं बात करूँ, कुछ हमारे एमसीक्यूज हैं, फटाफट से जल्दी से इसका आंसर देना है आपको कहां पे, हमारे कमेंट सेक्शन के अंदर। चलिए, तो पहला सवाल कहता है कि which of the following gases protects us from harmful sun rays, ठीक है। तो हार्मफुल सनरेज से हमको कौन बचाता है, CO2, नाइट्रोजन या फिर ओजोन? तो बच्चे हार्मफुल सनरेज से हमको बचाता है हमारा ओजोन लेयर, राइट। चलिए, तो बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट था। अगले सवाल पे आते हैं, द मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर कौन सा एटमॉस्फेयर का बच्चे, मेजर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर जहां मैक्सिमम एक्टिविटी होती है आपकी, कौन सा होता है भाई, फटाफट से बताओ कमेंट सेक्शन में, फटाफट से। हाँ जी बिल्कुल सही, क्या बात है। तो बच्चे दैट इज ट्रोपोस्फेयर, राइट बच्चों। ओके, आगे बात करते हैं, the which of the following layers of atmosphere is free from clouds, ठीक है। जब कभी आप कहते हो ना कि आसमान बादल के अंदर चला गया, प्लेन वगैरह हमारा, है ना, तो बच्चे अगर हम बात करें कि कौन सा ऐसा एरिया है जहां पे क्लाउड्स आपको नहीं मिलने वाले, सो दैट इज स्ट्रेटोस्फेयर वाला रीजन, राइट। ट्रोपोस्फेयर के भी आप और ऊपर जाएँगे तो आपको मिलेगा स्ट्रेटोस्फेयर। तो ये वो रीजन है जहां पे जनरली आपको क्लाउड्स नहीं मिलते, राइट। चलिए अगले सवाल पे आते हैं बच्चों, as we go up the layers of atmosphere the pressure, मैंने कहा ना जैसे हाइट इंक्रीज होगा जो आपका प्रेशर है वो बेटा डिक्रीज होगा, हमने अभी पढ़ा है। जैसे जैसे आपका एलिवेशन इंक्रीज होगा, जैसे आपका हाइट इंक्रीज होगा, प्रेशर आपका क्या होगा बच्चों, डिक्रीज होगा। जस्ट अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा है, देखो जो बच्चे भूल गए दोबारा से पढ़ा दूं आपको। So height increases the pressure decreases, ठीक है बच्चों। चलिए, तो क्या होना चाहिए इसका आंसर? इसका आंसर बहुत सिंपल है, that is option number B. चलो अगला सवाल कहता है जब precipitation comes down to the earth in the liquid form, जब लिक्विड फॉर्म में कभी भी प्रेसिपिटेशन अर्थ पे गिरता है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चे, इसको हम कहते हैं रेन, राइट। अगर सॉलिड फॉर्म में आएगा तो उसको हम कहेंगे स्नो, और स्नो आपको वहां मिलेगी जहां पे टेम्परेचर्स बहुत ज्यादा ठंडे हैं, खासकर पहाड़ी इलाकों में क्या होता है, ऐसा वाटर वेपर जम जाता है ना, क्योंकि वहां टेम्परेचर क्या होता है, फ्रीजिंग लेवल पे होता है। तो ऐसे में क्या होता है, जो अंदर वाटर वेपर प्रेजेंट होता है क्लाउड्स के, वो क्या होता है बच्चों, फ्रीज होना स्टार्ट हो जाता है, जमना स्टार्ट हो जाता है, तो आपको वहां पे स्नोफॉल देखने को मिलती है, राइट। लेकिन लिक्विड फॉर्म में नीचे आएगा तो अपने को क्या कहेंगे इसको हम, इसको हम कहेंगे बारिश यानी कि रेन।
चलिए अगला सवाल देखिए बहुत सिंपल है, यहाँ पे अपने को क्या करना है, मैच द फॉलोइंग करना है। तो देखिए क्वेश्चन कहता है कि ट्रेड विंड्स क्या है। ट्रेड विंड्स क्या होती है बच्चे? ट्रेड विंड्स आपकी परमानेंट विंड्स होती है। परमानेंट विंड का मतलब है ऐसी हवाएं जो एक सर्टेन रीजन में थ्रू आउट द ईयर फ्लो करती है, राइट। पूरे साल आपको एक सर्टेन रीजन के अंदर ऐसी हवाएं बहती मिलेंगी, तो ऐसी हवाओं को हम कहते हैं परमानेंट विंड। फिर अगर हम बात करें लू का, तो लू बच्चे क्या है? लू इज अ लोकल विंड। तो पहले तो ट्रेड विंड्स को यहाँ लगा, परमानेंट विंड लगा देते हैं। लू आपका लोकल विंड है। ठीक है, लू की अगर आप बात करेंगे तो लू जो है गर्मियों के समय में नॉर्दर्न भारत में और नॉर्थ वेस्टर्न भारत में चलती है। एक, एक सेंट्रलाइज विंड है, सिर्फ गर्मियों के टाइम पे ही चलेगी और भारत के इतने ही एरिया में चलेगी, ठीक है। और बहुत गर्म विंड होती है, बहुत तेज चलती है, तो कई बार आपको लू लगने से आप बीमार भी पड़ सकते हो, राइट। तो लू क्या है आपका? लोकल विंड। तो लोकल विंड्स यानी ऐसी हवाएं जो एक सर्टेन रीजन में फ्लो करती हैं और सिर्फ कुछ समय के लिए, राइट। चलिए मानसून क्या है बच्चे? मानसून हमारा सीजनल विंड है। मानसून क्या है बच्चे कि एक विंड पैटर्न है जो हमारे देश में एक्सपीरियंस किया जाता है, जिसके चलते बहुत सारी बारिश जो है वो भारत को मिलती है, right. So that is an example of seasonal wind. और विंड क्या होता है बच्चे? विंड को कैसे डिफाइन करेंगे? Wind is the horizontal movement of air. तो हॉरिजॉन्टल मूवमेंट ऑफ air को हम क्या बोलते हैं बच्चों? विंड, राइट। चलिए, और हालांकि इन, इन ऑप्शंस, इस ऑप्शन का कोई जरूरत नहीं था, फालतू एक्स्ट्रा दिया हुआ है, ठीक है, तो इसका भी कोई जरूरत नहीं था, इसका भी कोई जरूरत नहीं था, ठीक है, तो इसको हम हटा देते हैं, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया था। So correct answer is trade winds हमारा परमानेंट विंड है, लू हमारी क्या है? लोकल विंड है, मानसून सीजनल विंड है, और विंड का मतलब है that is horizontal movement of air. ठीक है बच्चा वाड़ी, चलिए अब हम लोग आ जाते हैं फटाफट से हमारे गिव रीजन वाले क्वेश्चंस पे, राइट बच्चों। तो गिव रीजन में क्वेश्चन कहता है कि भैया जो आपके गीले कपड़े होते हैं, ठीक है, ये ज्यादा समय लेते हैं एक ह्यूमिड डे पे ड्राई होने के लिए। देखिए जब मॉइ-, जब हवा में वाटर वेपर का कंटेंट बहुत ज्यादा होता है, आपको चिपचिपाहट फील होती है ना, आपको लगता है बहुत स्वेटिंग हो रही है, बहुत चिपचिपा चिपचिपा फील हो रहा है, खासकर मई जून के महीनों में काफी ज्यादा आपको एक्सपीरियंस करने को मिलता है बच्चों, राइट। तो जब कभी भी आपका डे ह्यूमिड होता है, जब ह्यूमिडिटी हाई होती है हवा में, तो ऐसे दिन में क्या होता है बच्चों कि आपको कपड़े सुखाने में बहुत टाइम लगेगा। क्यों टाइम लगेगा? क्योंकि बच्चों अगर हम बात करें कि अगर एक सनी डे, एक ब्राइट सनी डे है जब में बहुत बढ़िया धूप निकली है, तो वहां पे इवापोरेशन रेट फास्टर है, ठीक है, वहां पे बढ़िया तरीके से एकदम कपड़े सूख रहे हैं। लेकिन जब ह्यूमिडिटी है, हवा में बहुत नमी है, हवा में बहुत मॉइस्चर है, तो उससे होगा क्या, जो रेट ऑफ इवापोरेशन है बच्चे ये आपका डिक्रीज हो जाएगा और कहीं ना कहीं जो हवा है वो कम, बहुत ही धीमे तरीके से जो है मॉइस्चर को सोक कर पाएगी, क्योंकि मॉइस्चर ऑलरेडी हवा में इतना ज्यादा है, ठीक है। तो आपका जो इवापोरेशन रेट है वो क्या हो गया बच्चे, थोड़ा सा डिक्रीज हो गया, और अभी जो हवा है आपका वो लेस वाटर सोक कर पा रही है आपके कपड़ों से। दैट इज वाई कि ह्यूमिड डे कभी भी होता है बच्चों तो वहां पे कपड़े सुखाना काफी ज्यादा मुश्किल है, है ना। चलिए अब क्वेश्चन कहता है amount of insolation decreases from the equator towards poles. इसको समझने का बहुत आसान तरीका है, देखिए बहुत सिंपल है।
अगर हम इसको बनाएं बच्चों, एक, एक हमारा एक रफ डायग्राम मैंने बनाया हुआ है आपके लिए, ठीक है। अगर आप देखोगे, ध्यान से देखिए बच्चों, ठीक है, ये हमारा सन है, इसको मैं मार्क कर देता हूं, फॉर एग्जांपल ये हमारा सन है, ठीक है, और ये हमारा इक्वेटर है, ये हमारा इक्वेटर है, ठीक है। तो अगर आप सूरज की रोशनी देखेंगे तो बच्चे सबसे ज्यादा कहां पड़ती है, इक्वेटर पे और आपके ट्रॉपिकल रीजन पे। ये ट्रॉपिक्स बना देता हूं, ठीक है। और सबसे ज्यादा बच्चे रोशनी कहां रिसीव होती है, आपके इक्वेटर पे और आपके ट्रॉपिकल रीजन पे। लेकिन जैसे जैसे आप इक्वेटर से दूर जाना स्टार्ट करोगे तो सूरज की रेज है बच्चे वो स्लांटिंग होने लगती हैं। इसी वजह से अगर आप पोल्स की बात करेंगे ना बच्चे, पोल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे सूरज की जो रोशनी है वो बहुत स्लांटिंग होती है। क्या होती है बच्चे, बहुत स्लांटिंग रेज पड़ती हैं। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो अर्थ का शेप है, जो अर्थ का कर्वेचर है, उसके चलते जो है हर एक जगह धरती पे जो अमाउंट ऑफ सनलाइट रिसीव्ड है वो काफी डिफरेंट है, राइट बच्चों। तो इसी वजह से आप देखोगे तो जितना ही आप इक्वेटर से दूर जाएंगे उतना जो सूरज की रोशनी है, जो सन की रेज है, वो स्लांटिंग होने लगती हैं। एंड एज अ रिजल्ट जो अमाउंट ऑफ सनलाइट रिसीव्ड, जिसको आप इंसुलेशन भी कहते हैं बच्चे, वो कम हो जाता है, ठीक है। चलिए, तो यही था भैया हमारा प्यारा प्यारा जबरदस्त वाला रीजन। ओके चलो, so question of the day बहुत सिंपल है। <clears throat> आपको एक सवाल का उत्तर देना है। सवाल ये देना है कि what are permanent and local winds, ठीक है। तो इसका आंसर आपको कहां देना है बच्चों, कमेंट सेक्शन के अंदर। बस इतना बताना है कि परमानेंट और लोकल विंड्स क्या होती हैं, उसका एग्जाम्पल देकर के आप कहां समझाओगे बच्चे मेरे को इन द कमेंट सेक्शन, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ सवाल जवाब, ये थे हमारे कुछ प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट्स, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए, तो उम्मीद है मजा आया होगा आपको। ऐसे बहुत सारे और सवाल करेंगे, बहुत सारे और कॉन्सेप्ट्स करेंगे और बहुत सारी और जबरदस्त वाली अमेजिंग वाली बातें करेंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए, तो इसी के साथ आज की क्लास को वाइंड अप करते हैं। अगले क्लास में मुलाकात होगी और कॉन्सेप्ट्स के साथ बात होगी और सवाल लेकर के आऊंगा आपके लिए। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अमेजिंग रहिए, सुपर रहिए। बाय बाय बच्चा party, take care and stay tuned with PW. Bye.